दोस्तों, आज मैं आपको सरसों तेल के बिज़नेस की क्या सच्चाई है, क्या इसके पीछे की हकीकत है, क्या सच में इस बिज़नेस से पैसा कमाया जा सकता है, वो भी अपने घर से मात्र दो हज़ार रुपये लगाकर, ऐसा पॉसिबल है भी या फिर लोग अपना उल्लू सीधा करने के लिए हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं। क्योंकि यूट्यूब पर स्क्रॉल करते करते मुझे शुक्ला जी की वीडियो दिखी जिसमें उन्होंने बहुत ही आसानी से हमें ये बताया कि कैसे आप अपने घर से मात्र दो हज़ार रुपये लगाकर sarso tel ka business स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा सकते हैं, जिसमें उनके हिसाब से एक लीटर तेल में आपको जो प्रॉफिट है सारे खर्चे निकालने के बाद वो कम से कम बीस रुपये का प्रॉफिट निकल कर आएगा। आइडिया मुझे भी बहुत अच्छा लगा, बहुत पसंद आया, लेकिन मेरे मन में बहुत सारे सवाल भी आ रहे थे सरसों के प्राइस को लेकर, तेल के प्राइस को लेकर और प्रॉफिट को लेकर कि सच में यार एक लीटर तेल में बीस रुपये का प्रॉफिट हो सकता है। उसके बाद मैंने ये डिसाइड किया इस बिज़नेस को प्रैक्टिकली करके देखने का कि एक्चुअल में एक लीटर तेल में कितने रुपए की कॉस्टिंग निकल कर आ रही है। और मैंने पूरा मन बनाया था कि एक लीटर तेल में अगर बीस रुपये का प्रॉफिट होता है तो इस बिज़नेस को मैं खुद भी स्टार्ट कर दूंगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जब हम कैलकुलेशन निकालने गए सारा कैलकुलेशन हमारा फेल हो गया। इसके अलावा आपको और भी यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो मिल जाएंगी जिसको लाखों लोगों ने देखा है और पसंद किया है। उन वीडियोज़ में इस बिज़नेस को इतनी बढ़ा चढ़ा के बताया जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि इंडिया में इससे अच्छा कोई बिजनेस और है ही नहीं। लेकिन भाई लोग कोई अपनी मशीनें बेच रहा है या फिर कोई अपना ब्रांड बेच रहा है, लेकिन इसके पीछे की हकीकत क्या है ये कोई नहीं बताता। आपका लॉस होगा प्रॉफिट होगा, इससे उनको कुछ लेना देना नहीं होता। लेकिन आज मैं आपको इसके पीछे की हकीकत दिखाने वाला हूँ, इसकी सच्चाई क्या है कि कितने सरसों में कितना तेल निकल रहा है, कितना प्रॉफिट आप कमा भी पाएंगे या फिर नहीं कमा पाएंगे। ये सारी चीज़ें आज हम लाइव दिखाने वाले हैं आपको। अब कैलकुलेशन भी आपको मैं समझाने वाला हूँ जो कि आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। उसके बाद आप खुद डिसाइड कर लोगे कि मुझे ये बिजनेस करना भी है या फिर नहीं करना है। और आज मैं आपको 10 किलो सरसों मैंने कितनी की खरीदी, उस 10 किलो सरसों में कितना तेल निकला, कितनी खली निकली और उस खली को मैंने कितने रुपए में बेचा और एक लीटर तेल हमें कितने रुपए का पड़ा, और जो मार्केट में कंपनी के तेल बिक रहे हैं उसकी होलसेल प्राइस क्या है या फिर रिटेलर उसको कितने में बेच रहे हैं, और मैं अपना प्रोडक्ट बेचने जाऊंगा मार्केट में तो कितने रुपए का बिक सकता है और कितने रुपए की प्रॉफिट हम कमा सकते हैं। ये सब कुछ आज की वीडियो हम बिल्कुल लाइव देखने वाले हैं और बिल्कुल बारीकी से आज मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सरसों हमने लिया है 10 किलो, जिसको हमने खरीदा है साठ रुपये किलो। क्विंटल के हिसाब से हमें अट्ठावन रुपये में मिल रही थी हमारी गल्ला मंडी में, लेकिन हमें उतनी की ज़रूरत नहीं थी तो हमने दुकान से खरीदी है दो रुपये महंगी। लेकिन जो हम कैलकुलेट करने वाले हैं वो अट्ठावन रुपये के हिसाब से करेंगे। तो पहले आप ये कुछ सेकंड की वीडियो इसमें आप लाइव देख लीजिए कि कितनी खरी निकल रही, कितना तेल निकल रहा है। उसके बाद फिर हम सारी चीज़ों को कैलकुलेट करेंगे, आपको समझाएंगे।
अब यहाँ से मेरी बातों को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा अगर आप इस बिज़नेस को शुरू करना चाहते हैं या फिर शुरू करने जा रहे हैं। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं सारी चीज़ें। तो सबसे पहले हमारी सरसों कितने की थी? अट्ठावन रुपये किलो। अट्ठावन रुपये के हिसाब से दस किलो सरसों कितने की हुई? पाँच सौ अस्सी रुपये की। उसके बाद हमने पाँच रुपये किलो के हिसाब से मशीन वाले को दिया, तो दस किलो हमारी सरसों थी तो कितना हो गया? पचास रुपये। तो पाँच सौ अस्सी प्लस पचास कितना हो गया? छः सौ तीस रुपये। ये टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट है जो हमने पैसा लगाया है। अब इसमें जो हमारी खरी निकली थी उसको हम माइनस करेंगे, क्योंकि खरीद हमने बेच दिया जिसका हमें पैसा मिल चुका है। तो खरी हमारी निकली थी सात किलो, जिसको हमने बेचा है उसी मशीन वाले को बीस रुपये किलो। खरी के रेट पर हमने उससे थोड़ी बहस की कि भाई ये कम दे रहे हो, थोड़ा और बढ़ा के दो। तो उसने साफ मना कर दिया कि भाई दो रुपया हमको भी कमाना है, हम इससे ज़्यादा आपको नहीं दे सकते। तो मुझे मजबूरी में उसे बीस रुपये किलो ही खरी देनी पड़ी। और रिटेल दुकान पर हमने खरी का रेट पता किया, वो इसलिए कि कहीं वो हमें पैसा कम तो नहीं दिया। इसको जानने के लिए हमने दो दुकान पर खरी का रेट निकाला। एक दुकानदार ने हमें चौबीस रुपये किलो बताया, एक ने हमें बताया पच्चीस रुपये किलो, यानी बीस रुपये खरी का रेट हमें सही मिल गया। कि बीस रुपये के हिसाब से हमारी सात किलो खरी कितना हो गया? एक सौ चालीस रुपये। अब एक सौ चालीस रुपये को हम माइनस करेंगे छः सौ तीस रुपये में से, कितना बचा? चार सौ नब्बे रुपये। अब दस किलो सरसों में हमारा तेल कितना निकला उसको हम चार सौ नब्बे रुपये में डिवाइड कर देंगे तो हमें फाइनल प्राइस एक लीटर तेल का पता चल जाएगा। तो तेल कितना निकला दस किलो सरसों में? तीन लीटर सात सौ एम एल, जो कि ज़्यादा निकला है एवरेज के हिसाब से। मशीन वाले ने बताया कि भाई तैंतीस से चौंतीस परसेंट का रेशियो मानकर हम चलते हैं, कभी थोड़ा कम निकलता है, कभी थोड़ा ज़्यादा निकलता है। ये सारी चीज़ें सरसों की क्वालिटी पर डिपेंड करता है। कभी कभी सरसों ख़राब आ जाती है तो उसमें तेल कम निकलता है। आपकी सरसों अच्छी थी इसलिए तेल ज़्यादा निकला। तो हम भी तैंतीस परसेंट रेशियो के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि उसमें अभी कुछ कचरा भी निकलेगा और कभी हमारी सरसों ख़राब भी हुई तो हमारा जो परसेंटेज का एवरेज है वो हमेशा बराबर रहे, इसलिए हम भी तैंतीस परसेंट के हिसाब से कैलकुलेट करेंगे। तो तेल जो हमारा है वो है तीन लीटर सात सौ एम एल, लेकिन इसको हम मानेंगे तैंतीस परसेंट के हिसाब से, यानी तीन लीटर तीन सौ एम एल। अब तीन लीटर तीन सौ एम एल तेल को हम डिवाइड कर देंगे चार सौ नब्बे रुपये में, कितना आया? एक सौ अड़तालीस रुपये अड़तालीस पैसा।
लेकिन इसको हम अड़तालीस रुपये ही मानकर चलते हैं कि एक लीटर तेल हमें एक सौ अड़तालीस रुपये का पड़ा। अब इसमें आप सात रुपये और जोड़ दो, जो कि बहुत कम से कम मैं जोड़ के आपको बता रहा हूँ। बॉटल का खर्चा, लाने ले जाने का खर्चा, लेबर का खर्चा, प्लस बॉटल पे जो आप ब्रांडिंग करोगे यानी लेबल स्टिकर जो लगाओगे उसका खर्चा। अब सात रुपये से कम तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपका खर्चा आएगा, क्योंकि बॉटल ही केवल आपकी पाँच रुपये की आएगी। तो ये मैंने कम से कम जोड़ा है। तो एक सौ अड़तालीस रुपये में हम सात रुपये और जोड़ देंगे, कितना हुआ एक सौ पचपन रुपये। अब ये फाइनल प्रोडक्ट हमारा रेडी हुआ है मार्केट में बेचने के लिए, लेकिन इसमें हमने जीएसटी वगैरह अभी नहीं जोड़ा है। इसके अलावा और भी खर्चे आपको लगेंगे, लेकिन वो सारी चीज़ें हम नहीं जोड़ने वाले, क्योंकि हम छोटे से शुरू करने वाले हैं अपने घर से, इसलिए हम ये सारी चीज़ों को छोड़कर चलते हैं, इसको हम नहीं जोड़ने वाले। तो हमारा एक लीटर तेल कितने का पड़ा, एक सौ पचपन रुपये। और जो मार्केट में कंपनी का तेल बिक रहा है उसका जो होलसेल प्राइस है वो एक सौ सत्तावन रुपये का है, जो कि रिटेल दुकानदार इस रेट पर खरीद कर लाते हैं अपनी दुकान से बेचने के लिए। और ये जो मैं आपको रेट बता रहा हूँ वो बैल कोल्हू का बता रहा हूँ, जो कि बहुत ही फेमस ब्रांड है उत्तर प्रदेश का। अब दुकानदार इसे एक सौ सत्तावन रुपये में खरीद कर एक सौ चौंसठ रुपये, एक सौ पैंसठ रुपये में बेच देता है। अगर हम एक सौ सत्तावन रुपये का भी दुकानदार को देते हैं होलसेल रेट पर, तो हमें कितना बचेगा, दो रुपये। प्लस उसको भी हमें पहुंचाना पड़ेगा। दुकानदार केवल तेल लेने के लिए ना ही कोई आदमी भेजेगा, ना ही कोई रिक्शा भेजने वाला है, ये आपको खुद ही पहुंचाना पड़ेगा। अगर कोई ऑर्डर देता है तो उसको जो पहुंचाने का खर्चा आएगा वो आपका अलग से लगने वाला है। अगर आप डायरेक्ट कस्टमर को तेल बेच रहे हो तो उसमें तो आपका दस रुपये तो बचेगा, और शुद्ध तेल के नाम पे आप कस्टमर से पाँच रुपये ज़्यादा भी ले रहे हो तो कस्टमर से आपको मिल भी जाएंगे, यानी पंद्रह रुपये भी आप एक लीटर तेल में कमा सकते हैं। लेकिन आप बेचोगे कैसे? अगर आप घर घर जाकर तेल बेचेंगे तो भी आपका जो पेट्रोल और गाड़ी का खर्चा एक्स्ट्रा आएगा। अगर आप एक जगह बैठकर बेचने जाओगे तो भाड़े पर आपको दुकान लेनी पड़ेगी, उसका भी भाड़ा और बिजली का भी खर्चा आपका अलग से आएगा। चलो मान भी लिया कि फिर भी आपका दस रुपया बच रहा है रिटेल डायरेक्ट कस्टमर को बेचकर, तो भी आप कितना तेल बेच लोगे घर घर जाकर, दस लीटर, बीस लीटर, क्योंकि आप तो अपने एरिया में ही बेचोगे ना, कहीं बाहर तो आप सप्लाई नहीं करोगे, आप अपने आसपास ही बेचोगे तेल, तो बहुत बेच लोगे आप दस लीटर, बीस लीटर, या फिर कोई सीजन का टाइम चल रहा है तो आप तीस लीटर तक आप बेच लोगे। तीस लीटर भी अगर आप डेली तेल बेच रहे हो तो आपका प्रॉफिट कितना हुआ, दस रुपये के हिसाब से तीन सौ रुपये। चलो मान भी लेते हैं कि आप फैक्ट्री लगाकर काम करेंगे, तो फैक्ट्री लगाने के जो इन्वेस्टमेंट है वो आपको इसी हिसाब से करनी पड़ेगी, और जीएसटी भी लगेगी, उसको भी आपको मैनेज करना पड़ेगा, और फूड लाइसेंस की भी जरूरत आपको पड़ने वाली है। उसके बाद सबसे मुश्किल काम है ब्रांड कंपनियों से कंपटीशन करना, जो कि बहुत ही मुश्किल काम है। इसलिए ये छोटी पूंजी वालों के लिए काम नहीं है, इसमें एक्सपीरियंस और पैसा दोनों चाहिए। अगर आप दो तीन हजार रुपए से करने जाओगे तो आपका पैसा और आपकी जिंदगी के कुछ हसीन पल बर्बाद हो जाएंगे। तो ये थी दोस्तों इस बिजनेस की सच्चाई, जो कोई आपको नहीं बताता। इस बिजनेस को अगर हम करने जाएंगे तो हमारा पैसा और टाइम दोनों बर्बाद हो जाएगा। बाकी आप कौन से सिटी से, कौन से गांव से देख रहे हैं, आप मुझे कमेंट करके बताएं, और वहां पर तेल की क्या प्राइस चल रही वो चीज़ आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। इसके अलावा आप किसी और बिजनेस के बारे में जानना चाहते हैं पूरी डिटेल के साथ, मुझे आप कमेंट कर देना, मैं पूरी कोशिश करूंगा उस बिजनेस की डिटेल्स में वीडियो बनाने की। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। इसी के साथ दोस्तों हम आपसे इजाज़त चाहते हैं और फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो नई नॉलेज के साथ।